नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तों पस्तित हूं दोस्तों आप सभी की सिवा में कुछ एक महतो पून चानकारियों को ले करके दोस्तों जिहां दोस्तों हम आप सभी से बात कर रहे हैं आज कल कुछ एक और शधियों के बारे में दोस्तों जिहां दोस लौंग को सुगंधित होने के कारण सभी इस्त्री पुरुष पसंद नहीं करते हैं। लौंग से बहुत से प्राकृतिक और शधियां बनती हैं दोस्तों। आए हम जानते हैं आज उनके बारे में। लौंग को पानी के साथ पीश कर सहद में मिलाकर चाटने से खसरे के रोग में बहुत हीं लाब होता हैं। नाइविक यानि के मस्तक शूल खत्म होता है दोस्तों। बस वरेल में लंबे सफर के समय अगर आपको मिचले या उल्टी होने लगे तो एक लौंग मुह में रख करके बैठ जाएं दोस्तों। मिचली याने बंद हो जाएगी। नमबर फोर लौंग को 200 ग्राम पानी में देर तक उबाले 50 ग्राम पानी बाकी रह जाने पर उसे चान कर पीने से वायू विकार और पीट दर्द शान्त हो जाता है दोस्तों। नमबर फाइव लौंग के तेल की सिर पर मालिश करने से सिरदर्द खतम हो जाता है दोस्तों। नमबर सिक्स लौंग और हल्दी को पीस कर लगाने से नासूर में बहुत फायदा होता है। नमबर सेविन लौंग को जल में उबाल कर छान कर थोड़ा थोड़ा पानी पिलाने से हैजे की विक्रिती में उल्टी का प्रकोप शान्त होता है। मुत्र अधिक निश्कासित होता है दोस्तों। नमबर एट लौंग को आग पर भून कर कुट पिस कर चुन बना कर मधु मिला कर चाटने से कुकुकुर्ख खांसी यानि की काली खांसी में बहुत ही लाब होता है दोस्तों। 9. शरीर की किसी भी भाग पर शोध होने पर लॉंग का तेल मलने से भी चमतकारिक लाब होता है 10. लॉंग को मुह में रखकर उसका रश चूसने से खासी खत्म होती है जब तक मुह में लॉंग रहती है तब तक खासी बंद रहती है दोस्तों 11. लौंग को मुह में रखकर चूसने से मुह और स्वास की बद्भू दूर हो जाती है 12. लौंग के तेल की कुछ बुंदें किसी स्वक्च कपड़े के टुकड़े पर टपका कर उस कपड़े को बार बार सुंगने से प्रतिर्षय यानि के जुकाम की समस्या ठीक हो जाती है 13. लौंग को पानी के साथ पीस कर 100 ग्राम पानी में मिला कर चान कर मिस्री मिला कर पीने से रिदय के जलन विक्रिती दूर होती है 14. वात विकार वा संधिशूल यानि कि जोनों के दर्द में लौंग का तेल मलने से पीड़ा खत्म होती है 15. लौंग को पानी के साथ पीस कर हलके गर्म पानी में मिला कर पीने से जीमिच लाना बंद हो जाता है 15. लौंग के तेल की एक दो बुंदे बताशे पर डाल कर खाने से हैजे की विक्रिती दूर हो जाती है नमबर 17 लॉंग को बकरी के दूद में घीस कर नेत्रों में काचल की तरह लगाने से रतोंधी रोग ठीक हो जाता है दोस्तों नमबर 18 लॉंग और चिरायता दोनों बराबर मात्रा में पानी के साथ पीस कर पिलाने से बुखार खत्म हो जाता है दोस्तों नमबर 19 एक रती लॉंग को पीस कर मिश्री की चाशनी में मिला कर चाट कर खिलाने से गर्ववती इस्तरी की उल्टियां बंद हो जाती है दोस्तों लॉंग जीवन शक्ति के कोशों को पोशन करता है इसी कारण लॉंग टीबी और बुखार में इंटी बायोटिक का काम करता है दोस्तों यह रक्त शोधक और किटानों नाशक होता है लॉंग में मुह आते और अमाशय में रहने वाले सुक्षम किटाडूं वह सडन को रोकन करने के गुण पाए जाते हैं दोस्तों तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि एक लॉंग हमारे लिए किस प्रकार से लाप्रत सावित होती है हमारे जीवन में अगली कड़ी में हम आप सभी से जुडएंगे दोस्तों कुछे कौर महतों पून जानकारियों को ले करके या फ प्रोस्तों